हमेलो दोस्तों मैं आज अपके बतने बनावाओई स्पाणि के कायान बहुत थी लोगों को बहुत ही ज़ादा परैशनियों से घुजरनना पराया नो दरहसल गाउ के लोगों को ज़्याजा इस्पाणि से छिपादा मारा से सरकारी तरफ से कोई रेशनपात अभी तक नहीं पहुचता है पहुचने से बहुत ही देर हो जाता है और अगर सरकार के तरफ भेजा जब भी जाता है तो हमारे हमारे हाथ तक अभी तक पहुचा नहीं कुछ भी तो इदर के कोई न्यूज लाइप का भी कोई सुविदा नहीं होता है तो मु भी सोचता हां एक वीडियो बनाना चाहिए इसके बारे में इस वीडियो को बनाया हूँ ताकि सरकार तक पहुच जाए तो नुश्कार दोस्तों मेरा नाम है बीविश्पास और आप देख रहे हैं टेक्निकल वीडियो मेरा चैनल पर आपका बहुत-बहुत-बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं कोई टेक्निकल वीडियो नहीं बनाना वाला हूँ जो कि हकीकत है उसी के बारे में मैं बता रहा हूँ ताकि आप लोग समझ जाए कि हर को किसी को कभी ना कभी प्रॉब्लम से गुजरना पड़ता है तो ताकि मुझे भी मुझे भी इस प्रॉब्लम से गुजरना पर रहा है इतना ज्यादा पानी हो गया है मुझे भी बहुत प्रॉब्लम हरा है ना करियर में जाने के लिए कोई काम में जाने के लिए तो जाने पा रहा हूँ देख सकते अपना रास्ता में भी ऐसे पानी हो चुगा है इस घर में आप देख सकते घर का शेर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर करके पूरा सोशिल मेडिया में शेर कीजिए ताकि ये वीडियो सरकार तक पहुंझ जाए और हमारे मजदुरूर को कोई सुविदा भी मिल जाए ताकि ये लोग आराम से रह सकते और रहने के लिए कोई आच्छा सा जगा सुव जी लगाते और एक जट्वा में पानी पूरा बहा के दे चुका है तो लोग को कितना दुखी हुआ है कितना लोग रो रहा है कितना लोग बरबाद हो चुके है उसी के में बताने बलाओ कि यार ये वीडियो पूरा अन तक देखे और सरकार तक पहुंच जाए ताकि सभी क और अगर वीडियो को अभी तक अपने लाइक नहीं किया तो लाइक किजिए और अपने दुस्तों के सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे और आप देख सकते कितना सारा प दिक्कत हो रहा है कि कुई रेशन पानी घह में नहीं आदमी पानी पी-पी के रह रहा है कि आज के लिए इतना ही दोस्तों जय हिंद बंदे मातरम आपका दिन शुग है